नमस्कार दोस्तों quality magnify इंडिया में मैं आपका दोस्त दीपक कुमार स्वागत करता हूँ दोस्तों मेरा प्रयास रहता है कि मैं आपके लिए नए नए वीडियो लाता रहूँ जिससे आपको सीखने को मिले और आप आपके professional life में इसको इसको इस्तमाल करके और भी आगे बड़े अगर अभी तक आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए और bell बटन को भी दबाए जिससे future में में कभी भी नया वीडियो अफलेड करूँगा तो आपको ये notification मिल जाया करेगा तो दोस्तों आज का topic है ओलेड टाइपस आज हम पता करेंगे ओलेड कितने तरह के होते हैं कहां कहां पर इस्तेमाल होते हैं और ओलेड का हम लोग कैसे different जगह पर उसको इस्तेमाल करके उसका फाइदा उठा सकते हैं तो दोस्तों वीडियो का अंतक जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ भी इसको share करें अगर वीडियो पसंद आए तो इसको like भी करिए तो दोस्तों पता करते हैं ओलेड होता क्या है ओलेड सार एन अल्टरनेटिव फर piping branch connections तो piping branch का जो connection होता है उसका अल्टरनेटिव ओलेड होता है जहां पहले जब piping branch का connection आता था तब हम लोग क्या करते थे pipe का कटपिस काटके main header का pipe में उसको holding करते थे और उसके उपर उसका strength बढ़ाने के लिए हम लोग उसका एक reinforcement pad देते थे मगर ओलेड आने के बाद और बिना reinforcement pad के यूज किये हम लोग direct wallet को उधर लगाते हैं because allets are manufactured with that much of strength ठीक है तो अभी देखते हैं और अल्टरनेट मेंस अव कर्वेचर जैसे बनाया जाता है और बैस में कर्वेचर उसी साबसे उतना हिंच के लिए बनाया गया है एक company called boniforge is bringing this concept, boniforge force bowl के company वो concept लेका आया था, उसके बाद से ओलेट का ज्यादा इस्तमाल, oil and gas हो गया या power plant हो गया, जहां पर भी branch connections piping और pipeline में आता है, यह ज्यादा से ज्यादा इसका इस्तमाल किया जाता है, तो ओलेट कितने तरह के होते हैं, generally ओलेट को इधर हम लोग साथ केटेगोरी में डिवाइड किये हैं, ओल्ड ओलेट, शोक ओलेट, थ्रेड ओलेट, एलब ओलेट, स्वीप ओलेट, लेटर ओलेट और निप ओलेट, तो आयो दोस्तों, एक एक करके पता करते हैं, यह ओलेट होते क्या है, तो पहले ओल्ड ओलेट, ओल्ड ओलेट, इट इस यादा चेक किया जाता है वहां पर व्ल्डेलोट यूज किया जाता है तो व्ल्डेलोट में 90-degree branch full size of reducing and available from size 2 inch and onwards तो व्ल्डेलोट 2 inch से उपर आता है और 90-degree branch connections की आता है तो व्ल्डेलोट किया है? अगर आपको बैसल एड या पाइप केप में लगाना है जहां पर फ्लाइड है उस तरह का ओलेड भी अबलेबल होते हैं उसके बाद है थ्रेड ओलेड क्या है इडिस फर थ्रेडड ब्रांच कनेक्शन जहां पर थ्रेडड आपको उधर बाट वेल्ड आता था यदि वोर्ड दोह में शॉकोलेड आता था थाний दिटक्शव क्योकोलेड में आता था और थेंडोल आता मैं अपका एड कनेक्शन आयगा ृइड होट ना फोडि ब्रांच फूल साइज और रिदूसिंग इन स्ट्रेट पाइप, फ्लाट बेश्ट थ्रेड ओलेट्स अर अबलेबल फर ब्रांच कनेक्शन इन पाइप केप्स और बैसलेट्स तो बैसलेट्स और पाइप केप्स के लिए के भी आपको थ्रेड ओलेट वैसे मिल जाएंगे, तो उसके सबस्टाएब बत कुंझा वह दोस्तों ऐलबॉट, आपको वैल में लगाने के लिए यविज ब्रांच कनेक्शन जा रहा है, आप उदर कनेक्शन करेंगे, तो क्या करेंगे, उदर लगा सकते हैं, इस दूज्ज़ फर ब्रांच कनेक्शन इन अलबॉस, इट एल्बो के साथ मेच हो कही आता है जितना इंच का एल्बो रहेगा उसी हिसाब से अगर आप एल्बो लेट उसमें यूज करेंगे तो प्रोपाइल बराबर मेच रहेगा और नाइंटी डिग्रे इंगल कही आता है इचका नेक्शन में भी बाट, सोकरट और फ्रीबॉर इसका कनेक्शन कुछ भी हो सकता है जो आप बाट बाला लाशकते हैं और फ्रेडड बाला भी रासकते हैं बाद में क्या है? Swipolet. Swipolet is integrally reinforced bot weld branch connection. इसमें क्या होता है? एक reinforcing pad जो है, वो अल्रडी integrated होके इसके साथ लगा रहता है. Swipolet make a 90 degree reducing branch from the main run pipe. उदर से क्या होता है? एक reducing branch 90 degree का निकल के आता है. It is developed for high yield pipe used in oil and gas transmission line. जहां पर transmission line का use होता है, उदर यहां पर use किया जाता है oil and gas sector में provide good flow pattern and optimum stress distribution. यह क्या करता है? इसका good flow pattern है और stress distribution भी सबसे optimum level में यह देता है. बाद में क्या आता है दोस्तो? lateral, lateral outlet. It is used for branch connection at an angle. जितना भी outlet अभी पहले हम लोग पड़े है, सब 90 degree का आता है. यह कितने कहाता है? 45 degree. lateral outlet क्या करता है? It makes 45 degree from the branch connection. Mostly lateral outlets are used in player relief lines where the branches are going to connect with the main player headers. अगर आप player line में देखेंगे, तो player line में इसका इस्तमाल सबसे ज़्यादा होता है. Mostly lateral outlets are used in player relief lines where the branches are going to connect with the main player headers. तो यह 45 degree का एक branch connection outlet है. तो उसके बाद क्या होता है? Last में क्या होता है? Nipolet. These are used to directly attest drain box pressure instruments. उसके लिए क्या है? Nipolet में क्या फाइदा है? ओलेट के साथ और pipe का ओल्डिंग करने का ज़रूरत नहीं. ओ अल्रेडी pipe उसके साथ अटेज होके आता है. तो यह क्या करता है? It helps saving extra fitting and installation work. आपको और ज्यादा wallet लगाओ, wallet के बाद फिर pipe लगाओ, pipe के बाद फिर कोई instrument लगाओ, या फिर कोई valve लगाओ, या फिर कोई drain लगाओ, उसको लगाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है. यह अलड़ी integral होके आता है. इसलिए निपल उसके साथ लगा रहाता है, इसके लिए उसको बोलते है निपोलेट, तो निपोलेट क्या होता है? These are used to directly attach drain, valves, pressure instruments, etc. It helps saving extra fittings and installation work. तो दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए. आगे भी इसे वीडियो देखते रहे हैं, और हम आपके लिए इसे नए नए वीडियो लाते रहेंगे. धन्यवाद दोस्तों. नमस्कार दोस्तों. Quality Magnify India.